हालो फ्रेंट्स वेल्कम टू डिजाइन और जंक्सन। मैं सचीन आज लेकर आ गया हूँ फिर से एक नया क्लास टिप्स एंड ट्रिक्स का लाश्ट क्लास में मैंने आपको बताया कि आप जैसे बहुत सारे क्वेरी आते हैं कैसा PC ले ठीकर रहा है मैं वर्सेज ग्राफिक कार्ड वर्सेज सीपी यू तो बहुत सारे हमारे पास क्वेरी जो आते हैं तो उसी के उपर मैंने आपको ऐसे टास्क मैनेजर खोल के और दिन आपको बताया कि आपका CPU क्या काम करता है, ग्राफिक कार्ड का आप क्या करता है, ठीक है, मेमोरी क्या काम करता है, उससे ठीक जुड़ा हुआ, लास्ट मैंने अभी वीडियो डाला था, आप आज एकन पे यहां लिंक भी मिल जाएगा, जाकर के देख सकते हो उस वीडियो का, चैनल पे जाकर के विजिट करोगे, तो वीडियो में ही मिल जाएगा, वो लास्ट से पहले वाला वीडियो, सारा को कैलकुलेट करके, GPU, सब कुछ मैंने CPU, GPU, ठीक है, और RAM का, सबका मैंने फर्क बताया कैसे क्राफ करता है, ठीक है, उसी से related आज का क्लास है, ज्यादा तर क्या होता है, उसमें मैंने बताया कि RAM आपका ग्राफिक कार्ड के लिए, जो है, काफी मतलब, render के टाइम पे RAM आपका बहुत जादा ज़रूरी है होना, ग्राफिक कार्ड का उतना यूज नहीं है, ठीक ह का भी फर्क है, उसमें मैंने दिखाया है, लाफ्ट वीडियो में कि उतना आपको सपोर्ट नहीं करेगा, अगर आप CPU में निकालते हो, ठीक है, अगर आप GPU में रेंडर निकालते हो, आज हम उस वही बताने जा रहे है, कि अगर, लाफ्ट में ने बहुत सारे तरीके बताय है, ठीक है, अगर आप CPU में जैसे यहां पर CPU में, जो normal हमारा होता है, वीरे 5 का यह CPU रेंडर जो उसमें अगर आपूरा सेटिन में निकाल सकते हो जल्दी से जल्दी से जल्दी निकाल सकते हो आप बोगले प्वीडियो निकाले उसके अलाबा आपको वीडियो लेकिन अपनाह often अपने बहुत अच्छा लगा है हर आदमी का अपना अब करता है तो अब हम क्या करेंगे आप ग्राफिक कार्ड का यूज कैसे कर सकते हो ठीक है इसमें तो मैंने आपको बताया लेकिन GPU में CPU में अभी तक हम जादा तर CPU पे खेल रहते हैं लेकिन आज के वीडियो में वस इतना यही बताना था कि आपके पास अगर अच्छा ग्राफिक कार्ड है तो यहां पे आप GPU कर देंगे ठीक ह यहां पे मैं जाता हूं अभी मैं रेंडर करके नहीं दुखाऊंगा अभी मैं कुछ करने नहीं जा रहा हूं बस मुझे एक डॉलेस देना था सेयर करना था अभी मैं रेंडर अगर नहीं करने जा रहा तो मुझे यह बताना था कि आप GPU में भी अब आज मैं GPU का रेंडर से उसके support से आपको render निकालना है तो आप पहले तो यहां पे GPU करो इसे ठीक है GPU फेसरी art हो गया GPU ठीक है GPU करने के बाद यहां पे आपका जो भी होता है यह आपको जो भी यूज करना है ठीक है विर्थ हाइट डामेंशन एंड देन आप उसके बाद यहां वीरे पे आओगे यहां पे आपका अक्सर सभी का progressive होता है आपको progressive आपको मालूम है मैंने रिंडर सेटिंग में बता रखा है तो आप यहां पे bucket तो कि जल्दी निकालेगा आपका पकेट कर दीजिए तो मैंने आपको progressive आपकेट का बता रखा है बकेट कर दीजिए जिनकों नहीं पता है वह जा करके देख सकते हैं थोड़ी देर के लिए छोटा सा एक डिव्यू इसका भी देही देता हूं यह होता है प्रोग्रेशिव में यही सब डिवीजन आपका हंड्रेड होता है समझ रहो और यह दीरे दीरे शाफ करता रहता है जब चाहो आप सेव कर लो लेकिन यहीं चीज देखिए बकेट में जाके मैक सब डिवीजन आपका 24 हो जाता है तो यहीं से बस सिम्पल सा आप समझ जाए लिए हंड्रेड और 24 तो इसी से समझ यह रीजन भी होता है फार्ष निकालने का और यहीं सब रीजन होता है तो अब बाकि आपको देखना है बहुत सारे वीडियो परें हुआ टिप्स अंट्रेक्स में रेंडर सेटिंग्स के तो वहां आप देखा के कैसे हम टाइम लगा सब्सक्राइब करने के बाद आपका बागी कुछ उतना नहीं करना है क्योंकि CPU है गाफिक कार्ट करेगा जल्दी जेंडर जो रेंडर आपका जो रेंडर आपको इसमें नॉर्मल अगर 24 जो उसका अगर वाकेट पर 24 करके डिफॉल्ट और इसमें 24 ही रखें और यह सब वह देखो कि आप नोटीस करोगी GPU आपका आधिस से भी कम टाइम लेता है जो 10 मिनट का रेंडर अगर निकल रहा है CPU में वह GPU में आपका चार मिनट पांच मिनट के अंदर ही निकल जाएगा वह 10 मिनट करता है और अच्छा ग्राफिक कार्ड है यह नॉर्मल ग्राफिक कार्ड यह डिपेंड करता है यह यह चाहो आप कम करो जल्दी और निकालना है नहीं तो रहने दो रिट्रेस का भी मैंने बता रखा है बाकी आपको यहां आना है उसके बात है यहां पर यह सब सेटिंग्स है यहां आपको क्लिक करोगे शॉरी नीचे वाले पर एंड देन आपका यहां पर आता है वीरे जिप्यू रेंडर डिवाइस सेलेक्ट यहां पर आपका डिफॉल्ट में यह भी आता है यहां पर आपको सिर्फ अपना इनवीडिया वाला दिखाएगा और आप फूडा पर कर दोगे फूडा पर तो यह आपको दोनों अप्शन दिखाएंगे कि एक तो आपका Nvidia है और दूसरा आपका Intel R जो default systems में होते है default graphic card वो वाला है आप इसका use लेना चाहते हो default यह ऐसा ही होगा जब आप पूड़ा करोगी लेकिन आप इस पे भी click कर दो दोनो graphic card का power क्यों ना हम 7 में यूज कर लें और जल्दी निकल जाए तो यह काम आपको कर देना है इन दोनों को on कर देना है और सबसे main important काम यही है जब आप GPU करते हो तो सबसे main important जो आपका काम होता है वो यही होता है कि आपका C++, CPU, Intel और Nvidia, Kuda इन दोनों को on कर देना है मैं compression बगेर करके नहीं दिखा रहा हूँ आज के वीडियो में कि यह render CPU का है यह GPU का है आप खुद आप आज तक जो भी बनाए हो जो भी आपका model है उसको एक बाड़ आप CPU में करो और एक बाड़ जीपीउ में करो आपके आपको के सामने होगा setting आप default रखना ठीक है यह नहीं कि जो मैंने CPU में shortpot बता रखा है वो सब करना 24 को वो ठीक है दोनों में एक जैसा setting रखना और साथ में आप render निकाल के GPU का भी देखो और उसको इसका CPU का और GPU का दोनों का देखो साथ में छोटा render निकालो को चोटा model का साथ सामने निकाल के देख लो बेलकुल ही आपका आदे से भी कम टाइम में graphic card CPU render निकाल देगा तो इस डिपेंड करता है कि आपका RAM कितना है system में graphic card कितना है यह यह दोनों classes मिले जो ले है last वाले class क आपको अच्छा लगा class तो यहाँ icon पे link मिल जाएगा ठीक है और CPU का तो मैंने already 3-4 classes बना रखे हैं GPU में जादा setting करने के लिए होता नहीं है बस आपको यहाँ resolutions डालने है ठीक है आपको custom करना है या जो भी चाहिए अभी HD का है and then यहाँ पे आपको यह अगर बहुर जल्द करना हो तो और अच्छा रेंडर और चाहिए तो उसको 1000 को 2000 कर दो ठीक है यह फर्क करने के time पे नहीं जब आप GPU और CPU का आप अपने end पे कर रहे हो दोनों renders के comparison तो आप दोनों का default setting पे निकालोगे बस GPU के time पे आप यह काम बस करोगे यहाँ पे यह दोनों option आप on कर दोग और दोनों graphic card के support से आप render निकालोगे ठीक है आज क्लास इतना ही था GPU वरसे CPU मैंने बताया और क्यूंकि मैंने last class में GPU को इंट्व्यू नहीं किया था मैंने जैसे की बताया था इसके उपर तो उसमें graphic card को render के time पे मैंने दिखाया किसी क्यूंकि मैं एक class में एक ही चीज़ focus रखना चाहता था तो मेरा जो मोटीव था last class में जो पताने का वो मैं वहाँ clear कर पाया मुझे लगा चलिए एक class और add करना चाहिए इसके उपर मैंने GPU को अच्छे से एक और class में बताना चाहिए तो मैं यह भी बताया हूं जिनका अच्छा graphic card है वो GPU के ऐसा नहीं है मैंने उसमें GPU को देखाया के render नहीं कर सकता है last class में लेकिन GPU भी कर सकता है वो मुझे इस class में add करना था ठीक है तो यह दोनों का अपना-अपना महत्व है ठीक है आपको जुसका power यूज करना है उसका कर सकते हो ठीक है तो GPU का भी यूज कर सकते हो अच्छा memory है तो memory का भी यूज कर सकते हो आज के क्लास अच्छा लगा तो हिट कीजिए लाइक बटन ठीक है दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि वह सब यह सब टिप्स बगएरा सीख सकें आपके सारे फ्रेंड्स कोई भी डाउट हो आप लोग कोई कुछ भी क्वेडी हो रहा हो की कोई या कुछ इसू आए तो आप तुरंत कॉमेंट कीजिए और मैं उसका रिप्लाई जरूर करूँ गा जल्द से जल्द करूँगा रिप्लाई और अगर क्वेडी आपका आच्छा लगा तो उसमें वीड कैसा हो तो इन्हीं चीजों से यह सब queries निकलते जाते हैं तो चलिए आज के लिए इतना ही कोई भी कोई भी कोई लिए comment कीजिए hit कीजिए like button को और अगर आप नए है पहली बार इस चानल पर आए है तो subscribe कीजिए ताकि future वे updates आपको सारे मिलते रहें जब भी कोई में tips बगारा डालता हूँ चानल पर आज के लिए इतना ही thank you